हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे 18 जून के इंपॉर्टेंट current affairs, साथ में हम banking awareness और static gk के भी क्वेश्चंस देखेंगे। ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट current affairs हैं और जैसा लिखा हुआ है एग्जाम फोकस्ड current affairs होने वाले हैं। वही क्वेश्चंस जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, ना तो इधर की न्यूज़ ना तो उधर की न्यूज़। तो इस तरह के और current affairs देखने के लिए आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से इससे पहले के current affairs आप देख सकते हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर आपको इसकी जो पीडीएफ है current affairs की वो प्राप्त हो जाती हैं। तो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। पहला सवाल आपके सामने है कि world day to combat desertification and drought is observed every year on, मतलब जो मरुस्थलीकरण को लेकर के जो दिवस मनाया जाता है हर साल कब ऑब्जर्व किया जाता है, तो इसे ऑब्जर्व किया जाता है 17 जून को। डी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। इसकी इम्पोर्टेंस जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग ये सारी चीज़ें बढ़ रही हैं, इसकी इम्पोर्टेंस भी बढ़ती जा रही है। और इसमें जो रिपोर्ट दी गई है उसे हम समझें अगर, तो इसमें क्या बताया गया है कि up to 40% of all land area world wide already considered degraded, कि 40% जो ज़मीन है वो डिग्रेडेड कैटेगरी में पहुंच चुकी है। 2024 की जो ये वर्ल्ड डे ऑब्जर्व किया गया उसकी थीम क्या थी, तो लिखा था united for land our legacy our future, ये इसकी थीम है। बाकी इससे रिलेटेड एक और सवाल है जो भी आपको आगे मिलेगा, वो इंडिया से रिलेटेड होगा, तो वहाँ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें आने की। इसमें बताया गया है कि हर साल 100 मिलियन हेक्टेयर, हेक्टेयर बड़ी इकाई होती है, जो ज़मीन है हेल्दी ज़मीन, वो क्या हो जाती है, डिग्रेडेड हो जाती है। मतलब जो इस तरीके की परिस्थितियाँ चल रही हैं जिससे हर साल इतने 100 मिलियन हेक्टेयर ज़मीन डिग्रेडेड कैटेगरी में जा रही है, हेल्दी ज़मीन। और इसमें इस बार का जो होस्ट कंट्री है वो रखा गया है जर्मनी को। और इस दिवस को जो मनाता है या फिर जिसकी अध्यक्षता में सारी चीज़ें होती हैं या फिर इससे रिलेटेड जो काम होते हैं कि मरुस्थलीकरण को कम किया जाए, उसके लिए एक यूएन की संस्था है यूएनसीसीडी, इसका नाम याद रखिएगा। इसका फुल फॉर्म है United Nations Convention to Combat Desertification. तो ये काम करती है संस्था डेजर्टिफिकेशन के लिए। अगले सवाल पे चलते हैं, क्या लिखा हुआ है, World Crocodile Day is observed every year on, तो ये भी मनाया जाता है 17 जून को क्रोकोडाइल डे। अब ये जो दिवस है इससे क्या-क्या सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, इंडिया के हिसाब से क्या सवाल पूछे जा सकते हैं वो समझते हैं कि पहली चीज़ अगर हम बात करें इस वर्ल्ड क्रोकोडाइल डे की, तो अगर हम इंडिया के परिप्रेक्ष्य में समझें तो मेनली तीन प्रकार की जो प्रजातियां हैं क्रोकोडाइल की, मगरमच्छ की, वो पाई जाती हैं इंडिया में। टोटल अगर मैं बात करूं तो टोटल 24 जो स्पीशीज़ हैं वो क्रोकोडाइल्स की पूरे वर्ल्ड में है, लेकिन इनमें से तीन पाई जाती हैं। कौन कौन सी? सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, और फिर आपका आता है मगर या फिर मार्स क्रोकोडाइल, और फिर फिर आता है घड़ियाल। तो ये तीन पाई जाती हैं इंडिया में। और अगर इसमें एक इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊं, पुराना करंट अफेयर है लेकिन इस न्यूज़ से आप उसको लेकर के चलेंगे कि उड़ीसा का जो केंद्रपाड़ा डिस्ट्रिक्ट है वो इंडिया का इकलौता ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहां पे मगरमच्छ की या क्रोकोडाइल की तीनों प्रजातियां पाई जाती हैं। मतलब ये तीन प्रजातियां इंडिया भर में पाई जाती हैं, कहीं पे एक पाई जाती है, कहीं पे दो पाई जाती हैं ऐसे, लेकिन ये डिस्ट्रिक्ट ऐसा है इंडिया में इकलौता जहां पे मगरमच्छ की तीनों प्रजातियां पाई जाती हैं। और इससे रिलेटेड एक और बात याद रखिएगा कि क्रोकोडाइल कंजर्वेशन के लिए 1975 में, 1975 में उड़ीसा के भीतरकनिका नेशनल पार्क में पहला प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था। तो इंडिया क्रोकोडाइल कंजर्वेशन के लिए पहले से कमिटेड है, 75 में पहला प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था। कहाँ पर? भीतरकनिका नेशनल पार्क जो कि उड़ीसा में आता है। अगला सवाल देखते हैं, लिखा हुआ है according to a report release by W H O, India develop only dash of global antibacterial agents. तो इस न्यूज का बैकग्राउंड अगर आप समझें कि इंडिया कितना देता है, मतलब एंटीबैक्टीरियल एजेंट जो है वो डेवलप कर रहा है या पाइपलाइन में है, तो इसका जो आंसर है वो क्या है, फोर परसेंट। समझते हैं ये अच्छी बात है, बुरी बात है, क्या मतलब है इसका। तो न्यूज का मतलब ये है कि हम जैसे जैसे समय में आगे बढ़ रहे हैं, हम क्या देख रहे हैं कि जो बैक्टीरियाज हैं, फंगीज हैं, वायरसेस हैं, उनकी जो क्षमता है, रेजिस्टेंस है, वो बढ़ती जा रही है, लेकिन उसके विपक्ष में हम जो दवाइयाँ हैं वो डेवलप नहीं कर पा रहे हैं या फिर उतना हमको ध्यान भी नहीं जा रहा है। अब यहाँ पे ऐसा आपने देखा होगा कि पहले जो बीमारियाँ होती थी, आप एक दवा खाते थे, दो दवा खाते थे, सही हो जाती थी, लेकिन अब उसका जो कोर्स है वो लंबा हो जाता है। क्यों? क्योंकि जब इतनी दवाइयाँ जो प्रयोग हो रही हैं, और हम तो ख़ास तौर पे इंडिया में दवाइयों को प्रसाद की तरह खाते ही हैं, है ना, कुछ भी होता है तुरंत दवाई खा लेते हैं, जिसकी वजह से जो बैक्टीरिया, वायरस, फंगी ये सब हैं, ये काफ़ी रेजिस्टेंट हो चुके हैं। और इसी रेजिस्टेंस को तोड़ने के लिए हमें इस क्षेत्र में काम करने की ज़्यादा ज़रूरत, मतलब हमको ऐसी दवाइयों की खोज करनी होगी, ऐसे एंटी बैक्टीरियल एजेंट्स की खोज करनी होगी जो इन रेजिस्टेंस पा चुके जो बैक्टीरियाज हैं, वायरसेस हैं, इनको ख़त्म कर सकें। तो इस लिहाज से पूरे दुनिया भर में काम हो रहा है। लेकिन अगर बात करें लो इनकम कंट्री या लो मिड इनकम कंट्री जैसे इंडिया है, तो इंडिया केवल चार परसेंट ही योगदान दे पा रहा है। वहीं अगर बात करें हम कुछ अपर मिडिल इनकम कंट्रीज़ की, जैसे चाइना हो गया, रशिया हो गया, साउथ अफ्रीका हो गया, साउथ अफ्रीका सेवन परसेंट पे है, रशिया तीन परसेंट पे, चाइना दो परसेंट पे, ये दे रहे हैं। बाकी 84 परसेंट से ज़्यादा जो इस क्षेत्र में काम किया जा रहा है, एजेंट डेवलप किए जा रहे हैं, वो सब हाई हाई इनकम कंट्रीज़ हैं, जैसे यूरोप के देश हो गए, अमेरिका वगैरह का, वहीं पे काम हो रहा है। तो इसी को लेकर के डब्ल्यू एच ओ की हर साल रिपोर्ट आती है।
क्योंकि एक बीमारी है या कह लीजिए एक तरह का फिनोमेना चल रहा है, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस, AMR इसको नाम दिया जा रहा है कि मतलब जो बैक्टीरिया या फिर जो वायरस फंगी हैं वो उनके ऊपर दवाइयाँ असर ही नहीं कर रही हैं। तो ये चल रहा है, मतलब आप ऐसे समझिए कि बीमार आप हो गए, आप दवाई खा रहे हैं, असर ही नहीं हो रहा है, या बहुत देर के बाद असर हो रहा है, मतलब कोर्स आपका दवाई का लंबा चल रहा है। तो ये पूरी दुनिया में फिनोमेना चल रहा है। इसी से निजात पाने के लिए डब्ल्यू एच ओ ये हर साल ये रिपोर्ट निकालता है, 2024 W H O bacterial priority pathogens list नाम से रिपोर्ट निकालता है। इसी की ये सारी फाइंडिंग है, कुछ लिखी है, कुछ मैंने आपको ओरली ऐसे बता दिया है क्योंकि इतना वो इम्पोर्टेंट नहीं, लेकिन जान करके रखे बैकग्राउंड तो आपको न्यूज़ समझ में आएगी। आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है, सिद्धेश साकोरे, ये आपको जो पहली न्यूज़ मैंने आपको बताई थी डेजर्टिफिकेशन वाली, उसकी ये रिलेटेड न्यूज़ है। सिद्धेश साकोरे हैं, फार्मर हैं और फाउंडर हैं एग्रो रेंजर्स के, नाम याद रखेगा। कहाँ के हैं, जिनको लैंड हीरो, ये टर्म याद रखिएगा, लैंड हीरो बनाया गया है किसके द्वारा, यूएनसीसीडी के द्वारा, जो संस्था की भी हमने बात करी। तो ये सिद्धार्थ साकोरे हैं कहाँ के, महाराष्ट्र के। तो इसका सही जवाब क्या है, ए वाला ऑप्शन करेक्ट है। तो इनको यूएनसीसीडी ने इस बार जो डे वगैरह घोषित हुआ तो इनको लैंड हीरो बताया इंडिया का। अब ये ध्यान रखिएगा, पूरे वर्ल्ड के लैंड हीरो नहीं, इंडिया के। इसी तरह ब्राज़ील और चाइना या अलग-अलग जो कंट्रीज़ हैं वहाँ के भी ऐसे लैंड हीरोज़ उस लिस्ट में आते हैं। तो इंडिया के सिद्धेश साकोरे हैं, जिनका एक स्टार्टअप है एग्रो रेंजर्स करके। इनका काम ही है कि टेक्नोलॉजी और जो ऑर्गेनिक फार्मिंग वगैरह है उसको इस्तेमाल करके जहाँ पे डेजर्टिफिकेशन हो रहा है वहाँ पर किसानों की हेल्प करी जाए और उन, उनकी जो ज़मीन है उनको अच्छा किया जाए और वहाँ पे ऑर्गेनिक फार्मिंग या जो भी फार्मिंग है वो सुविधा उनको उपलब्ध कराई जाए, जिससे इस समस्या से वो लोग लड़ सकें। तो इसमें बहुत बढ़िया काम करें, जिस वजह से इनको ये उपाधि या सम्मान दिया गया है। आगे बात करते हैं, RBI ने को अवार्ड मिला है। किसका अवार्ड मिला है यही आपको बताना है। डैश ऑफ द ईयर 2024 किसके द्वारा, सेंट्रल बैंकिंग पब्लिशिंग, एक पब्लिशिंग हाउस है सेंट्रल बैंकिंग करके, लंदन बेस्ड ये है। इसने RBI को 2024 में एक अवार्ड दिया है। अब ये आपको बताना है कौन क्षेत्र में, क्या central bank of the year या करेंसी मैनेजर या रिस्क मैनेजर या फिर रिजर्व मैनेजर। मैं जानता हूँ या तो आप ए पे सोच रहे होंगे या तो डी पे सोच रहे होंगे, क्योंकि ये टर्म ज़्यादा चर्चा में रहते हैं, लेकिन इसका जवाब क्या है, सी वाला सही है, risk manager RBI of the year बना है इसके द्वारा, है ना। अब यहाँ पर सिर्फ एक ही कैटेगरी नहीं थी, ये जितनी कैटेगरी ना, इसके अलावा और भी बहुत सारी कैटेगरीज थी इस अवार्ड में जिनका लेना देना आपसे नहीं है। अब आप सोचिए कि आप पूरी लिस्ट लेकर के बैठे कि अच्छा ये किसको मिला वो किसको मिला, वो एग्जाम में आता नहीं। यही मैं कहता हूँ, फालतू की चीज़ें क्यूरियोसिटी के लिए पढ़ना बंद करेंगे तभी तो आप वही चीज़ें पढ़ पाएंगे जो एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है।
अब इसमें और क्या चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। इस अवार्ड को किसने रिसीव किया, तो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ईडी है मनोरंजन मिश्रा, जो इस अवार्ड को रिसीव करने गए थे, जिसकी फोटो आपको यहाँ पे दिख रही होगी मनोरंजन मिश्रा की। किस लिए दिया गया है, तो रिस्क मैनेजर दिया गया है। तो ये RBI ने E R M two point O adopt किया हुआ है कि नई पॉलिसीज़ लेकर के आए हैं, कैसे हम रिस्क फ्री रख सकते हैं बैंकों को, नई पॉलिसी नई गाइडलाइंस को लाए हैं, जिस वजह से इस अवार्ड को दिया गया है। ये तो मैंने आपको बता ही दिया, लंदन बेस्ड ये पब्लिशिंग हाउस है। अगले सवाल पे चलते हैं। पीटर पेलेग्रिनी ये कहाँ के प्रेसिडेंट बने हैं? इतनी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, लेकिन बने हैं तो बता देता हूँ मैं। तो ये हैं स्लोवाकिया के। बी वाला ऑप्शन इसका क्या है, करेक्ट है। आपसे एक सवाल मैं पूछना चाहूँगा, आप कमेंट करके बताइएगा कि स्लोवाकिया की कैपिटल क्या है, इसकी कैपिटल क्या है, कमेंट करके बताइएगा। अगले सवाल पे चलते हैं। सिरिल रामफोसा ये दूसरी बार प्रेसिडेंट बने हैं, कहाँ के? तो ये न्यूज़ चर्चा में थी और इंडिया की तरफ से भी बधाई बधाई बहुत दी गई, तो ये आ सकता है। तो ये बने हैं साउथ अफ्रीका के। डी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। जैसा मैंने कहा कि दूसरी बार ये बने हैं। अब थोड़ा सा और जानकारी ले लेते हैं, खास तौर पे साउथ अफ्रीका की कैपिटल को लेकर के। साउथ अफ्रीका की कैपिटल थोड़ा इंटरेस्टिंग मामला है। यहाँ पर एक नहीं बल्कि तीन कैपिटल हैं। जैसे आंध्र प्रदेश में, अपने इंडिया में आंध्र प्रदेश में कुछ समय पहले नहीं कहा गया था कि आंध्र प्रदेश में एक नहीं तीन कैपिटल हुआ करेंगी। अभी तो फिर से जब चंद्रबाबू नायडू आए हैं तो उन्होंने कह दिया कि एक ही कैपिटल होगी। कौन सी? अमरावती। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल ये भी है। तो वैसे ही साउथ अफ्रीका में तीन कैपिटल हैं जो काम करेंगे। पहली है प्रिटोरिया, है ना, ये एग्जीक्यूटिव कैपिटल है। फिर है केप टाउन जो कि लेजिस्लेटिव कैपिटल है। फिर है ब्लूम फाउंटेन, ये है जुडिशियल कैपिटल। तो ये तीन कैपिटल साउथ अफ्रीका में है। तो एक कैपिटल अगर कोई पूछे तो <laughs> थोड़ा सा सावधान रहिएगा। वहीं साउथ अफ्रीका की करेंसी की बात करें तो साउथ अफ्रीकन रैंड है यहाँ की करेंसी। ये हैं सिरिल रामफोसा जो कि अभी-अभी प्रेसिडेंट बने हैं। आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ veteran dash journalist Harpal Singh Bedi passes away at 72। इनकी फ़ोटो आप देख रहे होंगे, अगर आप फोटो देख रहे होंगे तो शायद आप पहचान गए होंगे कि ये क्या थे। तो ये थे मशहूर वेटरन स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट और बहुत बेबाकी से अपनी बात रखते थे। आपने टीवी वगैरह में देखा होगा, किसी भी क्षेत्र में हो जो सही होता था बहुत बहुत कड़े शब्दों में उसको बोलते भी थे, जिसकी तारीफ़ करनी होती थी करते थे। बहुत अच्छे ये पत्रकार थे, स्पोर्ट्स पत्रकार थे। तो इनका भी हाल ही में निधन हो गया। आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ है, ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ध्यान रखिए कि जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर है उसने एसबीआई के साथ मिल करके, खैर मैंने आपको बता ही दिया आंसर इसका, कि इसने एसबीआई के साथ मिल करके एक एडिशनल डिजिटल पेमेंट सर्विस जो के लिए एक एमओयू साइन किया है। किसके लिए, ये याद रखिएगा, ये टर्म किसके लिए किया है, for the users of e migrate portal.
ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का एक पोर्टल है ई माइग्रेट करके। इसके लिए एमईए ने किसके साथ टाई अप किया है या एमओयू साइन किया है? एसबीआई के लिए। एसबीआई क्या प्रोवाइड करेगा? Additional digital payment services provide करेगा इनके यूजर्स को। अब ये है क्या, थोड़ा समझते हैं। एसबीआई जो additional digital payment services provide करेगा किसके थ्रू करेगा ये याद रखिए। एसबीआई ई पे जो इनका गेटवे है एसबीआई ई पे, उसके तहत ये प्रोवाइड करेगा to Indian migrants worker, recruiting agents. Recruiting agents कौन होंगे? जो विदेश में बैठे होंगे लोग, उनके बात हो रही है। और अदर जो यूजर्स हैं, और भी जो यूजर्स हैं, किसके लिए? ई माइग्रेट पोर्टल के लिए। अभी बताता हूँ ये पोर्टल भी क्या है। अगर हम बात करें पेमेंट की, various immigration related fee would be possible with nil transaction charges. मतलब इसका टोटल उद्देश्य क्या है कि जो ट्रांजेक्शन चार्जेस होंगे वो नील होंगे। और यहाँ पर जो पेमेंट का सुविधा होगी यूपीआई के माध्यम से, क्यूआर कोड या फिर आपका credit card, debit card, net banking, वो सारी सुविधा एसबीआई उपलब्ध कराएगा अपने एसबीआई ई पे पेमेंट गेटवे के माध्यम से इन सबको। अगर हम बात करें ई माइग्रेट ये पोर्टल क्या है, तो ये जो ये पूरा पोर्टल है, जो प्रोजेक्ट है, ये किसके लिए बनाया गया? इंडियन वर्कर्स के लिए, going to immigration check required, जहाँ पे जो ईसीआर कंपनीज कंट्रीज होती हैं, जहाँ पे आप अगर नौकरी के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे ईसीआर मांगते हैं, तो उनके लिए बनाया गया है ताकि जो भी ई माइग्रे जो ई माइग्रेशन का प्रोसेस है वो पूरा ऑनलाइन ट्रांसपेरेंट हो और जो फॉरेन एम्प्लॉयर्स हैं वो आर ए, अभी मैंने आपको बताया रिक्रूटिंग एजेंट के तौर पर रजिस्टर कर सकें, इंश्योरेंस कंपनीज जो हैं इशूइंग प्रवासी भारतीय बीमा योजना वो इस पे आ सकें on a common platform to facilitate seamless safe and legal migration. मतलब जितने भी माइग्रेशन से रिलेटेड कंपोनेंट्स हैं, जैसे एक तो भाई जो जा रहा है इंडियन वर्कर, रिक्रूटिंग एजेंट विदेश में बैठा जहाँ पे जा रहा है नौकरी करने, जो इंश्योरेंस कंपनीज हैं और उसके अलावा और भी जो बीच के फैसिलिटीज़ या जो फैसिलिटेट करने वाले लोग होंगे, उन सबको एक ही पोर्टल पे ला दिया ताकि हर एक चीज़ सीमलेस हो सके, ट्रांसपेरेंट हो सके, बहुत आसानी से माइग्रेशन हो सके वहाँ जहाँ भी आप नौकरी करने जा रहे हैं विदेश में उसके लिए। अगला सवाल है, NEC Corp India private limited को किसने सेलेक्ट किया है सिस्टम इंटीग्रेटर के तौर पे? बहुत ही रेयर सी न्यूज़ थी, बहुत कम जगह पे देखने को मिली। सिस्टम इंटीग्रेटर बनाया है किसने? तो ये बनाया है पीएफआरडीए ने। बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। पीएफआरडीए के बारे में थोड़ी सी चीज़ें समझ लेते हैं। तो इसका सबसे पहले तो फुल फॉर्म, फुल फॉर्म इसका पूछा गया हुआ है एग्जाम में पहले भी। इसका फुल फॉर्म है pension fund regulatory and development authority. तो आप नाम से समझ गए होंगे कि पेंशन फंड या फिर पेंशन से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं उनको रेगुलेट करने के लिए इसको बनाया गया है। जैसे हर एक क्षेत्र में अलग अलग रेगुलेटर्स हैं, वैसे ही ये पेंशन के क्षेत्र का रेगुलेटर है। तो सारी पॉलिसीज़ वगैरह देखना, काम करवाना, सब इसी काम है। तो लिखा गया है it is the regulatory body for overall supervision and regulation for pensions in India. Okay, इसका जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है पीएफआरडीए ट्रेस करके, इसके लिए इसने सिस्टम इंटीग्रेटर के तौर पे एन ई सी कॉप्स को हायर किया हुआ है। कितने साल के लिए? सिक्स साल, सिक्स ईयर्स के लिए। तो सिक्स ईयर्स का पूरा कॉन्ट्रैक्ट है। अब ये करेगा क्या इसमें? तो लिखा हुआ सिस्टम इंटीग्रेटर एनालाइज करेगा करंट प्रोसीजर्स को, सजेस्ट करेगा बेटर वर्क फ्लो, हैंडल करेगा aspects of design, development, customization, development and ongoing maintenance, सब काम उसका वही करेगा। आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ dash become first state to give rupees one crore insurance compensation for employees who died in road accidents. तो कौन सा स्टेट ऐसा बना है जिसने रोड एक्सीडेंट में मारे गए एम्प्लॉयज़ को एक करोड़ रुपए का कंपनसेशन देना शुरुआत करी है? तो ये बना है कर्नाटका। सी वाला ऑप्शन सही है। कर्नाटका की जो बस सर्विस है के एस आर टी सी करके, तो इसने जो पहला जो चेक है या फिर जो सर्वाइवर्स हैं, चार लोग हैं, उनके सर्वाइवर्स को एक करोड़ रुपए का चेक दिया गया है। तो ये ऐसा करने वाला पहला स्टेट बना है। नेक्स्ट बात करते हैं, लिखा हुआ है India rank dash in environmental performance index of 2024। तो इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स उन इंडेक्स में से एक है जिसमें इंडिया की परफॉर्मेंस बहुत ही ख़राब रहती है। अगर हम बात करें इस साल की रैंकिंग की, तो इस साल की भी रैंकिंग इंडिया की बहुत ही ख़राब है। वो क्या है, वन सेवेंटी सिक्स्थ पोजीशन पे दिया गया है इंडिया को स्थान। वहीं अगर हम बात करें कि भाई ये रैंकिंग निकालता कौन है, तो ये रैंकिंग निकालती जाती है, दो इंस्टीट्यूशन हैं, येल और कोलंबिया यूनिवर्सिटी, इनके रिसर्चर्स के द्वारा ये रैंकिंग निकाली जाती है। 2022 में देखिए इंडिया को वन एट्टीथ मतलब लोएस्ट, 180 कंट्री की ही रैंकिंग होती है, तो सबसे लोएस्ट जो स्थान था 2022 में इंडिया को वो दिया गया था। इस बार थोड़ा सा इंडिया ने इम्प्रूवमेंट करी, वन सेवेंटी सिक्स पोजीशन पे है। इस बार अगर मैं बात करूं 2024 में लोएस्ट पे कौन है, वन एट्टीएथ पोजीशन पे कौन है, तो वो है पाकिस्तान। तो पाकिस्तान को वन एट्टीएथ पोजीशन मिली है। लिखा हुआ है कि इंडिया, अब देखिए कौन कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जिसमें इंडिया ने लो स्कोर किया है। तो लो स्कोर किसमें किया है, तो ये है healthy ecosystem, diverse wild life, protecting endangered species, managing land wells and clear air. भाई क्लीन एयर, क्लियर एयर, ये तो भाई बहुत ही हमारे यहाँ ख़राब चल रहा है, तो इसमें बहुत ही लो स्कोर किया है। कहाँ पे अच्छा स्कोर किया है, तो फॉरेस्ट कंजर्वेशन में इंडिया ने पहले की तुलना में अच्छा स्कोर, बेटर स्कोर किया है। अगर बात करें कौन सा नंबर वन पे रैंक है, तो नंबर वन पे है इस्टोनिया, इसमें इन्वायरमेंटल इंडेक्स में, फिर है लग्जमबर्ग और फिर है जर्मनी। तीनों यूरोपियन नेशंस हैं, तो ये वन टू थ्री पोजीशंस पे आ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, लिखा है दुनिया का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक्ट कौन सी जगह से पास हुआ है?
अब ये पास हुआ है कहाँ से? तो ये हुआ है यूरोपियन यूनियन की संसद से। डी वाला ऑप्शन सही है। तो इसकी संसद से इस तरह के लॉ पारित होते हैं। इससे पहले भी एक लॉ पारित हुआ था जीडीपीआर करके। आप कभी भी वेबसाइट अगर खोलते हैं तो वहाँ पे लिख के आ जाता है कुकीज़ के लिए एक्सेप्ट करना है नहीं करना है, ऐसे करके। और जीडीपीआर बच्चों के लिए वो कितनी हेल्पफुल है वेबसाइट या वो एक्सेसिबल है कि नहीं, वो सारी इन्फॉर्मेशन देनी पड़ती है। तो वो सब लॉ भी यूरोपियन यूनियन ने ही लगाया था। तो ऐसा ही एआई इंटेलिजेंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर के एक्ट लगाया गया है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि जब से एआई आया है इसका यूज और मिसयूज कुछ ज़्यादा ही हो रहा है अलग-अलग तरीकों से, तो इसी के लिए इसको लाया गया है। अब यहाँ पर ये जो एआई एक्ट है जीडीपीआर की तरह ही एक्स्ट्रा टेरिटोरियल होगा। मतलब एक्स्ट्रा टेरिटोरियल का मतलब ये हुआ कि ये एक्ट सिर्फ जो यूरोपियन यूनियन के दायरे में कंपनियाँ आती हैं सिर्फ उनके ऊपर लागू नहीं होगा, यूरोपियन यूनियन से बाहर की भी जो कंपनियां हैं लेकिन वो यूरोपियन यूनियन वाली जो कंट्रीज़ हैं उसमें रह रहे लोगों को अगर सर्विसेज प्रोवाइड कर रही हैं तो उनके ऊपर लागू होगा। तो सिंपल सी बात है, इंटरनेट का ज़माना है, आप कंट्रोल तो कर नहीं सकते भाई कि कहाँ से क्या कौन देख रहा है, तो आप सभी चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर रीडर्स उनके पास रहें, तो इस लिहाज से लगभग सबके ऊपर ही अप्लीकेबल होगा। ओके, फिर बात करें अगर हम, तो ये जो न्यू रेगुलेशंस हैं ये कब से इफेक्ट में आएंगे? सिंपल सी बात है, इस तरह का जो रेगुलेशन होगा तुरंत तो आएगा नहीं, क्योंकि कंपनियां जो होंगी उनको भी तो तैयार होने के लिए समय चाहिए, तो दो साल के बाद ये इफेक्ट में आएगा। तब तक सारी कंपनियां इस लॉ के हिसाब से अपने आप को मॉडिफाई कर सकती हैं। जो लिखा है the legislation is meant to establish unified regulatory and legal framework for AI. The European Union के बारे में एक चीज़ें कुछ और आप देख सकते हैं, जैसे इसमें 27 मेंबर स्टेट्स हैं, मतलब 27 कंट्रीज़ हैं जो कि प्राइमरली यूरोप का हिस्सा हैं, और इसकी कैपिटल भी है अपनी, क्या है, ब्रुसेल्स, और इसकी अपनी करेंसी है यूरो, जिससे अभी हाल फिलहाल में जो यूनाइटेड किंगडम है उसने एग्जिट लिया है, जिसको ब्रेग्जिट का नाम कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, लिखा गया according to a report by State Bank of India PSB hold, PSB का मतलब पब्लिक सेक्टर बैंक जो है, वो कितना परसेंट मार्केट शेयर होल्ड करते हैं ब्रांचेस और मार्केट शेयर और एटीएम ब्रांचेस को लेकर के। तो इंडिया में जो पब्लिक सेक्टर बैंक हैं इस रिपोर्ट के अनुसार 50% से ज़्यादा का उनके पास मार्केट शेयर है, ब्रांचेज हैं, एटीएम है। मतलब जितनी टोटल ब्रांचेज होंगी, जितने टोटल एटीएम होंगे, जितना पूरा मार्केट शेयर है डिपॉजिट वगैरह का, 50% से ज़्यादा पीएसबीज का ही है। पीएसबी का मतलब सिर्फ एसबीआई का नहीं, जितने भी आपके पब्लिक सेक्टर के सरकारी बैंक हैं उनकी बात हो रही है। इसकी और क्या क्या फाइंडिंग है वो समझते हैं। लिखा हुआ है कि पब्लिक सेक्टर जो बैंक हैं उनके जितने टोटल एटीएम है उसके 63% एटीएम केवल पब्लिक सेक्टर बैंक के ही हैं। बाकी के जो हैं उसमें प्राइवेट सेक्टर के होंगे, और उसके अलावा जो होंगे वो जो थर्ड पार्टी एनबीएफसीज वगैरह होती हैं उनके आपके बैंक होंगे, जो वाइट लेवल वगैरह एटीएम चलाते हैं उनके। ठीक है, पब्लिक सेक्टर जो बैंक हैं उनका अगर देखा जाए तो जितने भी टोटल डिपॉजिट पब्लिक के द्वारा करे जाते हैं 59% पब्लिक सेक्टर बैंक में ही है। ओके, डिपॉजिट में भी आगे हैं। और जो पब्लिक सेक्टर बैंक हैं, जितने क्रेडिट कार्ड इशू किए गए हुए हैं चौवन परसेंट पब्लिक सेक्टर बैंक के द्वारा ही इशू किए गए हैं। तो क्रेडिट कार्ड में भी आ गई हैं पब्लिक सेक्टर बैंक। और इन सब में एसबीआई ने ये कहा कि पब्लिक सेक्टर बैंक में अगर हम बात करें कौन है टॉप पे, तो वो हम हैं, है ना, मतलब एसबीआई। तो एसबीआई कह रहा है कि हम ज़्यादातर ऐसे की क्षेत्रों में सबसे आगे हैं पब्लिक सेक्टर, जो कि जाहिर सी बात है, है भी। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ये कुछ दो न्यूज़ें हैं छोटी-छोटी, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन ध्यान करके रखिए। RBI ने लाइसेंस कैंसिल कर दिया है पूर्वांचल कोऑपरेटिव बैंक गाजीपुर का। इस तरह की न्यूज आती रहती हैं। RBI कोऑपरेटिव बैंक्स होगा बहुत लाइसेंस कैंसिल करती है, लेकिन जान करके रखिए। फिर एक और न्यूज है जो कि हो सकता है थोड़ा इंपॉर्टेंस वाली हो, एनएसए जो यूएसए के, जैसे अपने यहाँ के एनएसए भी रीअपॉइंट हुए कौन, अजीत डोभाल, तो ऐसे यूएसए के जो एनएसए हैं कौन, जेक सुलिवन, ये इंडिया आए हुए हैं और इन्होंने प्रधानमंत्री और जो विदेश मंत्री हैं अजीत डोभाल से तो मुलाकात हुई होगी, इन सबसे मुलाकात वगैरह भी करी है। किस लिए आए थे, तो ये एक जो मीटिंग होती है क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजी को लेकर के, initiative on critical and emerging technology ICE, इसको लेकर के ये आए हुए थे और इसी को लेकर के बहुत सारे और भी कयास लगाए जा रहे हैं क्या कुछ और बड़ा होने वाला है कुछ ऐसा करके, तो वो सब मिले जुले हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज हो सकती है। नेक्स्ट बात करें अगर हम बैंकिंग और कुछ static gk के क्विज देख लेते हैं। पहला सवाल है M I C R code consist of how many digits. M I C R code जो है कि एम आई सी आर से पता नहीं क्यों हर साल आपके क्वेश्चन कुछ ना कुछ देखने को मिल जाते हैं। तो एम आई सी आर में टोटल नाइन डिजिट्स होती हैं, याद रखिएगा। और एम आई सी आर की अगर फुल फॉर्म की बात करें तो फुल फॉर्म होती है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकग्निशन। अगर आपको ये चेक दिख रहा होगा तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आपको एम आई सी आर दिख जाएगा नौ नंबरों का। तो पहले जब चेक ट्रंकेशन सिस्टम नहीं था तो इसका इस्तेमाल किया जाता था शॉर्टिंग करने के लिए चेक वगैरह की एम आई सी आर का, है ना, और एक सिक्योरिटी फीचर के तौर पे भी यूज किया जाता है। ये क्या दिखाता है, क्यों यूज़ किया जाता है, तो एक तरीके से इसमें जो नौ डिजिट होते हैं इससे सवाल आपके एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट ये है, ध्यान रखिएगा कि जो पहले के तीन डिजिट होते हैं वो क्या बताते हैं, सिटी, मतलब जो चेक धारक है वो कौन सी सिटी का है, मतलब जिसने चेक दिया या जो चेक है वो कौन सी सिटी का है। जो अगले तीन डिजिट होते हैं वो क्या बताते हैं, कौन सी बैंक का वो चेक है, बैंक का नाम क्या होगा, उसका कोड बताते हैं। और जो आखिरी के तीन डिजिट हैं क्या बताते हैं कि उस बैंक की कौन सी ब्रांच का वो चेक है। तो ये है एम आई सी आर की जो नौ डिजिट है उनका सेग्रीगेशन तीन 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 का क्या मतलब है और क्यों यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है।
आगे बढ़ते हैं, लिखा हुआ है कि in B S B D A small account the total balance in account should not exceed rupees dash at any point of time. बहुत ही कंफ्यूजिंग सवाल हो सकता है। अब यहाँ पर आपको कई सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। पहली बात तो ये ध्यान रखिए, ये B S B D A account नहीं है। क्या लिखा गया है? B S B D A small account, या फिर अगर इसको शॉर्ट में लिखेंगे तो लिखेंगे B S B D A और ऐसे लिखा जाता है एस ए, है ना, स्मॉल अकाउंट। तो अगर स्मॉल अकाउंट होल्डर आप हैं तो आपके अकाउंट में जो बैलेंस है किसी भी वक्त पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बहुत सारे बच्चे एक लाख पे टिक करेंगे, एक लाख वाली लिमिट है लेकिन वो कुछ और है, दस हज़ार वाली लिमिट है लेकिन वो कुछ और है। तो बैलेंस की अगर बात करें तो कभी भी पचास हज़ार से ऊपर का बैलेंस नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर पचास हज़ार से ऊपर का बैलेंस गया तो अकाउंट आपका इनऑपरेटिंग हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं वो समझते हैं। B S B D A का मतलब क्या होता है? Basic saving bank deposit account, मतलब जो नो फ्रिल अकाउंट पहले हुआ करते थे ना, वही है ये। मतलब इसमें आपको कुछ मिनिमम ट्रांजेक्शन, मतलब मिनिमम रिक्वायरमेंट नहीं कि इतना पैसा आपको रखना ही रखना है, ये सब नहीं होता है। और इसमें जो के वाई सी होती है वो इंपॉर्टेंट होती है, वो होती है। अब यहाँ पे समझते हैं बी एस बी डी और B S B D S A में क्या डिफरेंस है। मतलब एक तो B S B D account हो गया जिसमें आपको के वाई सी करनी है, कोई मिनिमम बैलेंस रखना नहीं है बैंक में, आप बाकी की बैंकिंग की सुविधा का इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसमें स्मॉल अकाउंट का मतलब ये हो गया कि मान लीजिए आपके पास अभी के वाई सी के लिए जो फोटो आईडी प्रूफ है या एड्रेस प्रूफ है वो नहीं है। अब ऐसे केस में अगर आपको बैंक अकाउंट खुलवाना है तब भी खुल जाएगा, लेकिन वो फिर स्मॉल अकाउंट खुलेगा। और आपको उसके साथ ये भी बताना पड़ेगा कि आपने, आपके पास जो फोटो आईडी वगैरह नहीं है या फिर केवाईसी नहीं है, उसके लिए आपने अप्लाई कर दिया, तो वो पेपर आपको देना पड़ेगा। तो 12 महीने तक का आपको एक्सटेंशन मिलेगा, 12 महीने तक का समय मिलेगा, आप केवाईसी ला करके जमा करिए। तो वो होगा क्या, स्मॉल अकाउंट कहा जाता है उसे, स्मॉल अकाउंट इसलिए कहा जाता है। इसीलिए स्मॉल अकाउंट पे क्या है, लिमिट है। लिमिट कैसी कैसी है कि जो एक तो मैंने आपको बताया कि बैलेंस आपका पचास हज़ार रुपये से कम ही रहना चाहिए किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम। कभी भी आपके अकाउंट में बैलेंस इक्यावन हज़ार या पचास हज़ार एक रुपये भी हो गया तब दिक्कत वाली बात है। फिर टोटल जो क्रेडिट्स हैं आपके अकाउंट में वो एक लाख रुपए से ज़्यादा नहीं होने चाहिए at any point of time. मतलब ऐसा नहीं है कि पचास हज़ार रुपये हैं, आपने चालीस हज़ार रुपये रखे हुए हैं, उसके बाद आपने कुछ पैसा निकाला और उसके बाद फिर से उसमें पचास हज़ार डाल दिया, फिर निकाला, फिर से बीस हज़ार डाल दिया, तो टोटल क्रेडिट की अगर बात करें तो ये एक लाख से ज़्यादा हो गया। तो अगर एक लाख से ज़्यादा क्रेडिट होगा तो अकाउंट नहीं चला पाएंगे आप। इसके अलावा एक और लिमिट है कि जो टोटल विड्रॉल्स हैं और जो ट्रांसफ़र्स हैं आपके अकाउंट में वो दस हज़ार रुपये से ज़्यादा एक महीने में नहीं हो सकते। तो दस हज़ार की लिमिट किसके लिए है, विड्रॉल के लिए है। एक महीने में दस हज़ार से ज़्यादा का विड्रॉल अगर कर लिया तब भी ये अकाउंट आपका इनऑपरेटिंग होगा। ये क्यों ऐसा किया गया है? क्योंकि ये जो अकाउंट है स्मॉल अकाउंट, ये ज़्यादातर गरीबों के लिए हैं। ऐसे लोग जिनके पास अकाउंट की सुविधा नहीं और उनके पास पूरे पेपर नहीं, तो स्मॉल अकाउंट खोल दिया जाएगा कि बेसिक बेसिक जो चीज़ें हैं वो तो ये कर ही सकते हैं, है ना।
लेकिन इसका इस्तेमाल जो ब्लैक मनी वाले लोग हैं या मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले लोग हैं वो ना कर सकें। हम देखते हैं ऐसा इंडिया में बहुत होता है कि गरीबों को कुछ पैसा दे करके उनसे अकाउंट ले लिया जाता है और उसका इस्तेमाल आजकल साइबर फ्रॉड से लेकर के इस तरह की चीज़ों में होता है। और ये नोटबंदी में भी देखने को मिला जो मैंने आपको कुछ दिन पहले भी बताया था। तो ऐसे में क्या है कि अगर ऐसा कोई इस्तेमाल करेगा भी तो कर नहीं सकता। क्यों? क्योंकि भाई पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा होगा अकाउंट फ्रीज हो जाएगा, एक लाख रुपए से ज़्यादा अगर पूरा क्रेडिट हो गया तो फ्रीज हो जाएगा, दस हज़ार से ज़्यादा अगर एक महीने में निकाल लिया तो फ्रीज हो जाएगा। तो इसीलिए इसमें लिमिट रखी गई ताकि इसका दुरुपयोग ना किया जा सके केवाईसी की कमी होने की वजह से, है ना। अब यहाँ पे अगर हम बात करें कि क्या कोई भी व्यक्ति एक से अधिक बीएसबीडी अकाउंट एक बैंक में खुलवा सकता है? नहीं, एक बैंक में केवल आप एक ही बीएसबीडी अकाउंट खुलवा सकते हैं, ये लिमिट है। इसमें एक और सवाल मैं आपसे पूछूं कि क्या कोई व्यक्ति जिसका बी इस एक सेविंग बैंक अकाउंट है, क्या वो बीएसबीडी अकाउंट खुलवा सकता है? या फिर पहले से एक बीएसबीडी अकाउंट उसका अगर किसी ब्रांच में चल रहा है, क्या वो सेविंग अकाउंट खुलवा सकता है? उसका भी जवाब है नहीं। अगर बीएसबीडी अकाउंट है तो आप सेविंग अकाउंट नहीं खुलवा सकते हैं। अगर है सेविंग अकाउंट पहले से तो 30 दिन के भीतर उसे क्लोज करना होगा, ये इसकी शर्त है। लिखा हुआ है this account shall not have requirement of any minimum balance, ये तो आपको पता ही होगा, मिनिमम बैलेंस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है। आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल लेते हैं static gk का। इनमें से कौन सा ऐसा नेशनल पार्क है जो कि यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट का पार्ट नहीं है? तो इसका क्या सही जवाब है? काजीरंगा है क्या नेशनल पार्क? यस। कहाँ पे पड़ता है? आसाम में पड़ता है, ना पता हो तो आसाम में पड़ता है। और वन हॉर्ड राइनो के लिए, एक सिंग वाले जो गैंडे होते हैं उनके लिए प्रसिद्ध है ये। इसी तरह मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, क्या ये पार्ट है? यस, ये भी आसाम में है। और मानस में तो कई सारे इंडेंजर्ड एंडेमिक स्पीशीज़ हैं जिस वजह से ये फेमस हैं, जिनमें से आपको कुछ के नाम अगर मैं आपको बताऊं, जैसे गोल्डन लंगूर हो गया तो उसके लिए फेमस है। इस तरह की और भी स्पीशीज़ हैं। क्या केवलादेव नेशनल पार्क, क्या ये इस लिस्ट में है? यस, ये भी है। ये कहाँ पे है? तो ये है राजस्थान में। और किस लिए फेमस है? तो ये बर्ड्स के लिए फेमस है, बर्ड्स के लिए, माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए ये बहुत फेमस है। ब्रीडिंग पॉइंट है, फीडिंग पॉइंट है, उसके लिए बहुत फेमस है। क्या गिर नेशनल पार्क ये आता है? तो यही आपका सही जवाब। ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में नहीं है गिर नेशनल पार्क। और अगर आपको पता है तो आप बताइएगा कि किसके लिए फेमस है, ये आपके लिए सवाल है। अगर आपको पता है तो बताइएगा किसके लिए फेमस है। नेक्स्ट बात करते हैं, लिखा which of the following countries is not a member of BRICS. ये इससे सवाल आ सकते हैं, करंट अफेयर भी है, ये static gk का भी पार्ट है। तो ब्रिक्स जैसा आपको पता होगा ये बी से स्टार्ट होता है, Brazil, Russia, India, China, South Africa.
तो ये ब्रिक्स जो संस्था है इसमें ये पांच देश तो आपके हैं ही, लेकिन अभी और भी देशों को एंट्री मिली है। तो उसी हिसाब से सवाल पूछा जा रहा है कि कौन से ऐसे देश हैं, कौन सा ऐसा देश जो इसका पार्ट नहीं है। ये current affairs मैंने कवर कर रखा है, तो देख सकते हैं वहाँ से। तो इसका पार्ट रशिया चाइना तो है, इजिप्ट क्या पार्ट है? यस, इजिप्ट अभी ज्वाइन किया है। आर्मेनिया क्या पार्ट है? नहीं, डी वाला ऑप्शन इसका सही है। क्या इथियोपिया पार्ट है? यस, इसने भी ज्वाइन किया, यूएई ने ज्वाइन किया है, सऊदी अरेबिया ने ज्वाइन किया है, तो इन्होंने ज्वाइन किया, ये तो पार्ट है। आर्मेनिया नहीं है। आर्मेनिया अभी आपको मैंने बताया था रशिया की जो एक अलायंस है सी एस टी ओ करके, उसका पार्ट थी, लेकिन अब उससे भी एग्जिट ले रही है। ओके, तो ये इसका सही जवाब क्या है? डी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, डिटेल मैंने आपको बताई जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं Study Smart को, क्विजेज वगैरह के लिए, पोस्ट वगैरह के लिए। बाकी आपको वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, बिना लाइक किए हुए मत जाइएगा। कमेंट करके बताइएगा जरूर उन सवालों का जवाब जो आपसे पूछे गए हैं, क्योंकि उससे आपको नया कुछ सीखने को मिलेगा। बाकी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, सभी लोगों को बाय।